हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Math's Plaza. तो दोस्तों, आज मैं अपने इस वीडियो में Bihar board class seventh Hindi chapter first, जिसका नाम है मानव बनो, इस चैप्टर का क्वेश्चन आंसर कराने वाला हूं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए, पाठ से पहला क्वेश्चन जो है, पहला क्वेश्चन कह रहा है कि मानव बनो शीर्षक कविता के कवि कौन है। यानी मानव बनो ये जो पाठ जो है इसके कवि कौन है। तो इसके कवि हो जाएंगे शिव मंगल सिंह सुमन, शिव मंगल सिंह सुमन। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि मानव बनने के लिए हमें कौन कौन सा कार्य करना चाहिए, मतलब ऐसा क्या क्या काम करें कि हम मानव कहलाएंगे, हम मानव कहलाएंगे। तो आंसर में देखेंगे, मानव बनने के लिए हमें किसी का आसरा नहीं करना चाहिए। सबसे पहला पॉइंट बताया गया है कि अगर आपको सच्चा मानव बनना है तो सबसे पहले किसी का आसरा, आसरा मतलब होता है कि किसी का आशा देखना, किसी पर विश्वास करना। किसी का भी आशा मत देखिए जीवन में कि वो आके हमको हेल्प करेगा, किसी पर भी विश्वास मत कीजिए। यह है पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट कहा गया है कि आंसू नहीं बहाना चाहिए। अपने जीवन में जो है कभी भी आंसू मत बहाइए, चाहे कितना भी विकट कंडीशन क्यों ना आ जाए। किसी के आगे हाथ भी नहीं फैलाना चाहिए, चाहे कितनों भी गरीबी क्यों ना आ जाए, जैसे भी हो उस गरीबी का सामना खुद से करना चाहिए, किसी के सामने हाथ नहीं फैलाना चाहिए। हुंकार करना चाहिए। हुंकार करना यानी अपने आप में जो है वो शक्ति लाइए, वो पावर लाइए कि आप इस दुनिया को जीत सकते हैं। अपने आंसुओं को जन कल्याण में लगाना चाहिए, यानी कुछ ऐसा काम कीजिए जिससे कि युगों युगांतर तक आपका नाम हो, आने वाली पीढ़ी आपका नाम ले। तो ये सब पॉइंट थे मानव बनने के। तो अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कवि के अनुसार सबसे बड़ी भूल क्या है। यानी कवि जो हैं शिव मंगल सिंह सुमन, वो इस चैप्टर मानव बनो में सबसे बड़ा भूल किसे मानते हैं। तो कवि के अनुसार मानव का सबसे बड़ी भूल किसी पर आसरा करना है। और कवि जो है सबसे बड़ा भूल ये मानते हैं कि हम किसी पर विश्वास करते हैं, किसी पे भरोसा करते हैं, किसी का आशा देखते हैं कि वह व्यक्ति आके मेरा हेल्प करेगा। यह सबसे बड़ी हमारी भूल है। हमारी हमारी क्या है, यह सबसे बड़ी गलतफहमी है। हमें किसी पर भी विश्वास नहीं करनी चाहिए।
अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि अर्थ बताइए। पहला जिसमें दिया गया, अब अश्रु दिखलाओ नहीं, अब हाथ फैलाओ नहीं। मतलब इस पंक्ति का क्या मतलब हुआ कि अब अश्रु दिखलाओ नहीं, अब हाथ फैलाओ नहीं। तो इसका अर्थ होगा किसी के सामने मत रो कि हमें इस चीज़ की कमी है, तथा किसी चीज़ के लिए भी हाथ मत फैलाओ। तो इस अब अश्रु दिखलाओ नहीं, अब हाथ फैलाओ नहीं, इस पंक्ति का कहने का मतलब हुआ कि कोई भी व्यक्ति हो, चाहे वो कितना ही बड़ा क्यों ना हो, कितना ही छोटा क्यों ना हो, उसके सामने रोना धोना नहीं करना है कि हमें इस चीज़ की कमी है, हमारे पास यह नहीं है, और किसी के सामने जो है हाथ भी नहीं फैलाना है। तो इसका देखिए दूसरा भाग क्या दिया गया है, चार का खो नंबर। तो चार का खो नंबर का कह रहा है कि अब हाथ मत अपने मलो जलना अगर, अब हाथ मत अपने मलो जलना अगर ऐसे जलो, अपने हृदय की भस्म से कर दो धरा को उर्वरा। तो इसका मतलब हुआ कि मनुष्य को अपनी भूल पर पछताना नहीं चाहिए। जैसे हम लोग मान लीजिए कोई भूल कर भी देते हैं, उस पर पछताना नहीं चाहिए, बल्कि ये सोचना चाहिए कि चलो हम एक, हमें एक नया सीख मिला। जैसे कोई व्यक्ति मान लीजिए एग्ज़ाम देता है, यदि किसी कारणवश एग्ज़ाम में फेल कर जाता है तो वो बहुत ज़्यादा पछताता भी है। कितना तो ऐसा भी करता है, समझिए कि अपना जान से ही हाथ धो बैठता है, फांसी लगा लेता है या कुछ भी करता है। तो कहता है हमें ऐसा कुछ भी नहीं करना चाहिए, मनुष्य को अपनी भूल पर पछताना नहीं चाहिए, बल्कि उसे ये समझना चाहिए कि इससे हमें एक नया सीख मिला, सीख यह मिला कि आगे से हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। किसी से जलना भी नहीं चाहिए, किसी से यह नहीं जलना चाहिए कि उसके पास जो है यह चीज़ है, हमारे पास नहीं है, हमारे दोस्त के पास बस है, मेरे पास नहीं है। बोला नहीं, जो है उसमें खुश रहना चाहिए, किसी से जलना नहीं चाहिए कि उसके पास ये है मेरे पास नहीं है। यदि जलना हो तो अगरबत्ती यानी धूप की तरह जलो। कहता है कि पहला बात तो किसी से जलना नहीं चाहिए। यदि आपको जलना ही है, यदि आपके दुश्मन आपको देख के जलते हैं तो अगरबत्ती की चल तरह जलो, धूप की तरह जलो, ताकि देखिए एक अगरबत्ती जो एक दस रुपए की अगरबत्ती पूरे इतने बड़े जो है समझिए रूम में, इतना बड़ा कमरा में सुगंध फैला देता है। अगर ये अगर अगरबत्ती समझिए सौ मीटर की दूरी पर भी जलता है तो लगता है कि हाँ बहुत ही बढ़िया सेंट आ रहा है। और ठीक इसी तरह धूप का भी काम है। तो कहता है कि पहला बात तो जलो नहीं किसी को देख के, और यदि जलना ही हो तो अगरबत्ती की तरह जलो, मतलब कि सबको सुगंधित कर दो। हे मानव, अपने हृदय भस्म से पृथ्वी को उर्वरा बना दो। उर्वरा कहने का मतलब हुआ कि पृथ्वी में जब तक उर्वरा शक्ति नहीं होगी तब तक कोई भी फसल नहीं लगेगा। तो कहते हैं कवि कि ऐसा कुछ काम करो कि पृथ्वी जो है उर्वरा शक्ति बन जाए, बस तुम्हारे इस काम से।
तो इतना ही चार क्वेश्चन था। अब आते हैं हम व्याकरण वाले पाठ पे। तो व्याकरण का देखिए, व्याकरण में क्वेश्चन दिया गया है, हाथ फैलाना एक मुहावरा है जिसका अर्थ होता है कुछ मांगना। यानी हाथ फैलाना मुहावरे का अर्थ है कुछ मांगना। इस प्रकार के, इस प्रकार शरीर के विभिन्न अंगों से जुड़े, जैसे हाथ क्या है, हमारे बॉडी का एक अंग है। इसी तरह कहता है कि हमारे बॉडी से ही जुड़े पांच अंगों से रिलेटेड आपको मुहावरा चुनना है। तो देखिए हम यहाँ चुने हुए हैं। तो पहला जैसे देखिए यहाँ है हाथ मलना। हाथ क्या है, शरीर का ही एक अंग है, बॉडी का एक अंग है। हाथ मलना मुहावरे का अर्थ होता है समय गंवाने से हाथ मलना पड़ता है। मतलब हाथ मलना मतलब होता है पछताना। पछताना, यदि हम समय गंवा देते हैं, समय बर्बाद कर देते हैं, बाद में पछताने के अलावा कुछ भी नहीं मिलता है। तो वही यहाँ लिखे हैं, समय गंवाने से हाथ मलना पड़ता है। दूसरा दिया हाथ फैलाना। तो नेता लोग जनता के बीच आसानी से आसानी से अपने पाँव फैला देते, सॉरी पाँव फैलाना था यहाँ, अपन नहीं होगा अपने हो जाएगा। यहाँ क्या हो जाएगा, अपने, अपने पाँव फैला देते हैं। कहने का मतलब हुआ कि नेता सबको जब वोट चाहिए होता है तभी वो क्या करते हैं, तभी वो जो हाथ फैलाते हैं हमें वोट दो, और जब जो है वो जीत जाते हैं वो अपना पाँव फैला देते हैं। पाँव फैलाने का मतलब हुआ कि वो काम धंधा पर छोड़ देते हैं, अपने ही सीट की गड्डी पे बैठे रहते हैं और देश दुनिया भूल जाते हैं कि हमें क्या करना है क्या नहीं करना है। और तीसरा दिया है आँख मारना। आँख मारना मतलब होता है किसी को जो इशारा करना। जैसे यहाँ देखिए वाक्य चुने हैं कि लड़कियां भी लड़कों पर आँख मारती है, लड़की भी लड़कों लड़कों को क्या करती है, इशारा करती है। चौथा देखिए चुने कान देना। कान देना का मतलब होता है ध्यान देना। तो बच्चे शिक्षक की बातों पर कान नहीं देते हैं। कहने का यह मतलब हुआ कि जब टीचर समझाते हैं तो बच्चे उसकी बातों पर ध्यान नहीं देते हैं, बल्कि इधर उधर की बातें करने लगते हैं। और लास्ट पॉइंट दिया है हाथ बढ़ाना। हाथ बढ़ाना मतलब होता है किसी की मदद करना, किसी की हेल्प करना। इसका देखिए वाक्य लिखा गया है, आजकल के बच्चे भी माता पिता के कामों में हाथ बटाते हैं। कहता आजकल के छोटे छोटे बच्चे भी जो हैं अपने माता पिता के कामों में हेल्प करते हैं, हाथ बटाते हैं। तो इतना ही क्वेश्चन, नहीं एक क्वेश्चन देखिए और है व्याकरण सेक्शन में। तो लास्ट क्वेश्चन कह रहा है कि इन शब्दों के विपरीतार्थक शब्द लिखिए। विपरीतार्थक का मतलब उल्टा शब्द, विलोम शब्द। पहला दिया फैलाना, फैलाना मतलब पूरा फैला देना, तो इसका उल्टा होगा समेटना। दूसरा क्या दिया है प्यार, इसका मतलब नफरत। तीसरा क्या दिया मानव, मानव का दानव। चौथा भूल, भूल यानी भूलना, इसका हो जाएगा याद, यानी याद रखना। तो इतने ही क्वेश्चन जो इस अध्याय में थे, तो आप लोग जो इसको अपने कॉपी में नोट डाउन करके याद कर लेंगे। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के क्वेश्चन आंसर के साथ। जय हिंद।